So hello guys, welcome back to my channel. आ गया हूँ आप सभी के लिए एक धमाकेदार वीडियो लेके। तो आगे बढ़ने से पहले जो मेरे चैनल पर नए हैं तो जल्दी से चैनल को लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर कर दी दीजिए। तो चलते हैं अपने वीडियो की तरफ। इंडोनेशिया में मिला धरती का आखिरी स्वर्ग। तस्वीरें देखकर होगा यकीन, जाने कैसे मिला पानी के नीचे छिपा राजा। इस साल राजा अम्पत मरीन पार्क नेटवर्क, जिसमें 20 लाख हेक्टेयर से अधिक क्षेत्र में फैले 10 संरक्षित इलाके शामिल हैं, को ब्लू पार्क अवार्ड दिया गया था। राजा अम्पत के जिन इलाकों में कभी मृत शौकों के अवशेष तैरा करते थे, आज वहां समुद्री जीवों की वापसी हो रही है। राजा अम्पत में समृद्ध पानी के नीचे का जीवन गोताखोरों के लिए अब और अधिक आकर्षक हो गया है। दिया। आज से करीब 30 साल पहले इतिहास प्रेमी डचमैन मैक्स अम्मर को युद्ध में हिस्सा ले चुके अपने मकान मालिक से द्वितीय विश्व युद्ध के एक जहाज के बारे में पता चला जो इंडोनेशिया के पानी में डूबा हुआ है। इस टिप के सहारे उनका चार महीने लंबा खोजी सफर शुरू हुआ, जिसमें वह मछुआरों से बात करते हुए कई द्वीप समूह से गुजरे। द्वीपीय देशों के नज़ारे बेहद खूबसूरत और मनमोहक होते हैं, लेकिन सफर के दौरान इंडोनेशिया के वेस्ट पापुआ प्रांत के राजा अम्पत द्वीप समूह ने मैक्स को हैरान कर दिया। कोरल ट्रायंगल के केंद्र में स्थित राजा अम्पत समुद्री संरक्षित क्षेत्र नेटवर्क चार मिलियन हेक्टेयर में फैला है और इसमें लगभग 1500 द्वीप शामिल हैं। आज आपको राजा अम्पत द्वीप समूह की खूबसूरत तस्वीरें और कुछ रोचक तथ्य बताएंगे। धरती का अंतिम स्वर्ग। राजा अम्पत पृथ्वी पर सबसे समृद्ध समुद्री जैव विविधता वाली जगह है। घूमने फिरने के लिए ज्यादातर लोग मालदीव जैसे देशों का रुख करते हैं और दूरस्थ होने की वजह से यहाँ आने वाले विदेशियों की संख्या बेहद सीमित है। खबरों में इस जगह को धरती का अंतिम स्वर्ग कहा जाता है। यह मछलियों की 1600 से अधिक प्रजातियों का घर है। दुनिया की ज्ञात कोरल प्रजातियों में से करीब पचहत्तर फीसदी यहाँ पाई जाती हैं। राजा अम्पत के नज़ारे देख चुके मैक्स कहते हैं कि यह सुंदरता के असंख्य क्षेत्र हैं और सैकड़ों खूबसूरत मूंगे के बगीचे हैं। प्राकृतिक सुंदरता और स्थानीय समुदाय के लिए अपने प्रेम के चलते उन्होंने यहाँ उन्नीस सौ चौरानवे में रिजॉर्ट खोला था। बीस साल पहले बर्बादी की कगार पर था। उद्देश्य स्थानीय गोताखोरों को ट्रेनिंग देना और लोगों को इस शुद्ध जलीय दुनिया तक लाना था। पास के सोडियो बे में एक रिजॉर्ट का संचालन भी मैक्स की कंपनी के तहत होता है। हालांकि उनका राजा अम्पत सफल संरक्षण की कहानी नहीं है। यह दिखाता है कि सही नजरिए से ही वास्तविक बदलाव संभव है। कंजर्वेंसी इंडोनेशिया के सीनियर वाइस प्रेसिडेंट मीजानी इरमाधियानी ने कहा कि करीब 20 साल पहले राजा अम्पत बर्बादी की कगार पर पहुंच गया था, जिसका सबसे बड़ा कारण अनियंत्रित कमर्शियल फिशिंग थी। उन्होंने शार्क और कछुए के अवैध शिकार का हवाला।